नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की इताफाइट कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, इताफाइट कैपसूल को कैसे लेना चाहिए, और इताफाइट कैपसूल की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे की इताफाइट कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Itafite एक brand name है Itafite capsule के अंदर salt composition इचाकोना जोर होता है Itafite capsule 100 mg वद 200 mg की strength में available है Itafite capsule एक antifungal दवा है Itafite capsule का उप्योग fungal infection और yeast infection होने पर किया जाता है वचा पर fungal infection होने पर वचा में लाल या सफेद रंग के धब्बे होना वचा पर खुजली वजलन होना वचा पर रैशेस होना वचा पर दाध होना वचा का पप्री बन कर उतरना और वचा में जखम होना आदी लक्षन fungal infection होने पर दिखाई देने लगते हैं Fungal infection शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है लेकिन ज्यादा तर व्यक्तियों में fungal infection नाखुनों, जांगू, मूं और पैरों में ही होता है महिलाओं की वजाइना में yeast infection होने पर भी itafite capsule का उप्योग किया जाता है महिलाओं की वजाइना में yeast infection होने पर महिलाओं की वजाइना में जलन, खुजडी, दर्द और सूजन हो सकती है इसके अलावा सफेद रंग का discharge भी हो सकता है side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में itafite capsule की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में itafite capsule की वज़ह से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्द होना, सिरदर्द होना, भूप कम लगना, चक्कर आना, उल्ती आने का मन होना, सर्दी जुकाम होना, नाक से पानी बहना, दुंधला दिखाई देना, शरीर में ठकान वा कमजोरी महसूस होना, आखों और तवचा का पीला होना, दस्त होना, तवचा पर रैशेस होना और तवचा पर खुजली होना आदी साइड इफेक्स इटाफाइट कैपसूल की वज़से हो सकते हैं, अब हम डिसकस करेंगे की इटाफाइट कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, इटाफाइट कैपसूल को खाना खाने के बाद तुरंत लेना रेक्मेंडेड होता है. 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर तवचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर इताफाइट 100 mg कैपसूल को दिन में दो बार या इताफाइट 200 mg कैपसूल को दिन में एक बार और साथ दिन से लेकर 14 दिन तक लगातार ले कि सला दे सकते हैं और महिलाओ की वजाइना में यीस्ट इनफेक्शन होने पर डॉक्तर इताफाइट 100 mg कैपसूल के डो कैपसूल को एक साथ दिन लेने की सलाह देते हैं, और उसके बारा गंते बाद choisymg के एक कैपसूल को लेने की सलाह देते हैं, महिलाओं की वजायना में यीस्ट इंफेक्षिन को ठीक करने के लिए डॉक्तर ahite शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको इटाफाइट कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की इटाफाइट कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए खोन पतला करने की दवाओं, मिर्गी या दोरे की दवाओं, टीबी के इलाज में उप्योग की जाने वाली दवाओं, कैंसर के इलाज में उप्योग की जाने वाली दवाओं और शुगर कम करने वाली दवाओं के साथ इटाफाइट कैपसूल को लेना रेक्मेंडेड नही होता है इसलिए यदि आप ऐसी कोई दवा लेते हैं तो आपको इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए लिवर की और दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर इताफाइट कैप्सूल को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है इसलिए यदि आपको कोई ऐसी समस्या ह तो आपको इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए नारियल तेल में एंटी फंगल गुड मौजूद होते हैं और नारियल तेल फंगल इंफेक्शन को जल्दी ठीक करने में मदद करता है इसलिए तवचा पर और सिर में फंगल इंफेक्शन होने पर नारियल तेल को हलका सा माइक्रोवेव में गर्म करके दिन में दो से लेकर तीन बार लगाने से नारियल तेल फंगल इंफेक्शन को जल्दी ठीक करने में मदद कर सकता है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए इताफाइट कैपसूल का सेवन करना सुरक्षत पर रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को इटाफाइट कैपसूल को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को इटाफाइट कैपसूल या इसके किसी भी इंड्रिडेंच जैसे इट्राकोना जोल आदी से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को इटाफाइट कैपसूल का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चा तो आप तोमेंट करके पुछ सकते हैं.